हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रंजू और वेलकम करती हूँ आप सभी का अपने किचन में। आज मैं आपके साथ सूजी से बनने वाले बहुत ही मज़ेदार से नाश्ता की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जिसे हम बहुत ही कम तेल में बनाकर तैयार करेंगे, लगभग एक चम्मच। तो यहाँ पर ये नाश्ता टेस्टी के साथ साथ हेल्दी भी बनने वाला है और अगर आप रोटी सब्जी खाकर बोर हो गए हैं तो आप इसे ट्राई कर सकते हैं। बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही जालीदार बनकर तैयार होता है। आप चाहे तो इस नाश्ता को बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं, बच्चों को भी बहुत पसंद आता है ये और इसे बनाना भी बहुत आसान है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर सूजी का नाश्ता बनाने के लिए हम डेढ़ कटोरी सूजी ले लेंगे। तो यहाँ पर मैंने मोटी वाली सूजी का इस्तेमाल किया है, आप चाहे तो बारीक वाली सूजी भी ले सकते हैं। अब हम इसमें आधा कटोरी दही डाल देंगे। तो दही को मैंने थोड़ा सा फेंट लिया है, तो इसे डाल देंगे। अब इन दोनों को एक बार मिला लेंगे। तो यहाँ पर जो दही मैंने ली है वो हल्की सी खट्टी है, इससे हमारा नाश्ता जो है वो बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार होगा। तो यहाँ पर दही में हल्की सी खटास होनी चाहिए, लेकिन बहुत ज़्यादा खट्टी दही नहीं लीजिएगा। अब हम इसमें पानी डाल देंगे। तो पानी एक ही बार बहुत सारा नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाएंगे और इसे मिलाते जाएंगे। तो यहाँ पे इस बैटर को हमें बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है। तो देख सकते हैं आप यहाँ पर मैंने किस तरह से इसे बनाकर तैयार किया है। तो बस इतना ही पानी डालेंगे हम इसमें और अब हम इसे ढक देंगे और ढककर 10 मिनट तक छोड़ देंगे ताकि सूजी बहुत अच्छे से फूल जाए। और यहाँ पर 10 मिनट हो चुके हैं, चलिए एक बार हम चेक कर लेते हैं। और यहाँ पे सूजी बहुत अच्छे से फूल गई है, तो एक बार इसे बहुत अच्छे से मिला लेंगे। और अब हम इसमें बाकी की चीज़ें डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने प्याज डाल दिया है बारीक कटा हुआ, साथ ही में बारीक कटा हुआ टमाटर डाल देंगे। तो टमाटर के बीज को मैंने निकाल लिया है। आप चाहे तो इस रेसिपी में अपनी पसंद की कोई भी सब्ज़ी डाल सकते हैं, जैसे गाजर, बीन्स, उसे बारीक काट कर डाल सकते हैं। अब हम इसमें हरी मिर्च डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने दो हरी मिर्च को बारीक काट कर डाला है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लीजिएगा। अब हम इसमें कड़ी पत्ता डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने कड़ी पत्ता को भी इस तरह से काट कर डाला है। अगर आपके पास है तो इसे ज़रूर डालिएगा, क्योंकि इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है हमारे नाश्ता में। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और साथ ही में धनिया पत्ता डाल देंगे। चलिए तो अब हम इसे मिला लेते हैं। और फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और साथ ही में कमेंट भी ज़रूर करिएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगती है और साथ ही में मुझे और कौन सी रेसिपी बनानी चाहिए। तो देखिए यहाँ पे मैंने इसे बहुत अच्छे से मिला लिया है। अब हम इसमें आधा छोटा चम्मच जीरा डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने साबुत जीरा डाला है, मिला लेते हैं इसे भी डालकर। तो अभी ये बैटर थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है, तो अब हम इसमें थोड़ा सा पानी और डालेंगे और एक बार फिर से इसे मिला लेंगे। तो यहाँ पर आप बैटर की कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, बिल्कुल परफेक्ट है। चलिए तो एक बार फिर से हम इसे ढक देंगे लगभग पाँच मिनट के लिए। उसके बाद हम अपना नाश्ता बनाना शुरू करेंगे।
तो यहाँ पर इसे ढके हुए मुझे पाँच मिनट हो चुके हैं और यहाँ पर सूजी बहुत अच्छे से फूल गई है और साथ में सभी चीज़ें भी बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गई हैं इसके साथ। तो चलिए अब हम अपना नाश्ता बनाना शुरू करते हैं। तो नाश्ता जब आपको बनाना हो तभी आप उसमें आधा छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर डालें, पहले नहीं डालेंगे। जब आपको नाश्ता बनाना हो तभी आप इसे डालें, मिला लेंगे। और बेकिंग पाउडर के ऊपर मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया, लगभग एक चम्मच। तो अगर आप चाहें तो इस बैटर को पहले से ही बनाकर रख लें और जब आपको ये नाश्ता बनाकर तैयार करना हो तब आप उसमें बेकिंग पाउडर डालें। और यहाँ पर आप चाहे तो बेकिंग पाउडर की जगह पर इनो का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए तो अब हम अपना नाश्ता बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर नाश्ता बनाने के लिए मैंने छोटी-छोटी कटोरियाँ ले ली हैं, इसी में हम अपना नाश्ता बनाकर तैयार करेंगे। तो अब हम सभी कटोरियों को तेल से ग्रीस कर लेंगे, इससे हमारा नाश्ता जो है बहुत अच्छे से निकल जाएगा। तो सभी कटोरियों पे तेल लगा लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर कटोरियों को मैंने तेल से बहुत अच्छे से ग्रीस कर लिया है। अब हम इसमें बैटर डाल देंगे जिसे हमने तैयार करके रखा है। तो कटोरी को हमें पूरा नहीं भरना है, तो यहाँ पर आधा कटोरी भरेंगे हम बैटर से। तो यहाँ पर लगभग ढाई चम्मच बैटर डाला है मैंने एक कटोरी में। तो इसी तरह से सारे कटोरी में बैटर हम डाल देंगे। तो अब एक बार कटोरियों को इस तरह से एक बार टैप कर लें। चलिए तो अब हम अपना नाश्ता को पकाने की तैयारी करते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई में पानी रख दिया है। तो इस तरह का स्टैंड अब हम रख देंगे इसमें और कटोरियों को रख देंगे। तो यहाँ पर चार कटोरी आई थी एक बार में। देखिए तो यहाँ पे मैंने कटोरियों को रख दिया है। चलिए तो अब हम इसे ढक देंगे और ढककर मीडियम फ्लेम पे 10 मिनट तक पका लेंगे। और यहाँ पर रखे हुए मुझे 10 मिनट हो चुके हैं। चलिए तो हम एक बार चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर इसे चेक करने के लिए हम टूथपिक का इस्तेमाल करेंगे। तो इस तरह से टूथपिक डाल कर देखेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं टूथपिक बहुत ही क्लीन निकली है। इसका मतलब है नाश्ता बहुत अच्छे से बनकर तैयार है। अगर आपकी टूथपिक थोड़ी सी गीली निकले तो आप थोड़ी देर तक और पका लें। और यहाँ पर आप देख सकते हैं हल्का हल्का क्रैक्स भी इसमें आ गया है, मतलब हमारा नाश्ता बहुत अच्छे से पक चुका है। चलिए तो अब हम इसे निकाल लेंगे और ठंडा कर लेंगे। उसके बाद हम इसे कटोरी में से निकालेंगे। और यहाँ पर नाश्ता जो है बहुत अच्छे से ठंडा हो गया है। तो अब हम एक नाइफ़ की या फिर स्पून की हेल्प से इस तरह से इसे पहले किनारे से निकाल लेंगे। और हमने इसे तेल से ग्रीस कर लिया था तो इससे निकलने में बिल्कुल भी समय नहीं लगता है, बहुत ही आसानी से निकल जाता है ये। और यहाँ पर अगर आप चाहें तो इसे बिना निकाले हुए इसी तरह से कटोरी में भी खा सकते हैं। तो यहाँ पर अब हम एक प्लेट ले लेंगे और इस तरह से इसे उल्टा कर देंगे।
और एक बार टैप करेंगे और देखिए कितने आसानी से निकल गया हमारा नाश्ता। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना बढ़िया से पका है ये। इसमें की जाली आपको साफ दिखाई दे रही होगी और बहुत ही सॉफ्ट स्पॉन्जी बनकर तैयार हुआ है। तो इसी तरह से हम बाकी के नाश्ता को भी निकाल लेंगे। तो आप चाहे तो इस नाश्ता को इसी तरह से खा सकते हैं, लेकिन आगे मैं आपको जो प्रोसेस बताने जा रही हूँ, अगर आप उसे भी फॉलो करेंगे तो आपका नाश्ता और भी ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होगा। तो यहाँ पर नाश्ता को और भी ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए मैंने गैस पर एक पैन रख दिया है। अब हम इसमें एक छोटा चम्मच तेल डाल देंगे। तो यहाँ पर तेल का इस्तेमाल हमें बहुत ज़्यादा नहीं करना है। इस नाश्ता को हम बहुत ही कम तेल में बनाकर तैयार करेंगे। तो बस एक चम्मच तेल हम इसमें डालेंगे। अब हम इसमें एक चम्मच राई डाल देंगे। साथ ही में थोड़ा सा कड़ी पत्ता डाल देंगे। अगर आपके पास कड़ी पत्ता है तो इसे ज़रूर डालिएगा। अब हम इसे मिला लेंगे और राई को चटकने देंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं राई बहुत अच्छे से चटक गई है। तो अब हम इसमें आधा छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। और बस अब हम जिनने जो नाश्ता तैयार करके रखा था उस नाश्ते को डाल देंगे। तो यहाँ पर गैस का फ्लेम मैंने बंद कर दिया है ताकि ये मिर्च जले ना। अगर ये मिर्च जल जाएगी तो हमारा नाश्ता जो है वो कड़वा लगने लगेगा। तो गैस का फ्लेम आप बंद कर दें मिर्च डालते ही। और अब हम अपने नाश्ते को दोनों साइड से इस तरह से सेक लेंगे। इससे नाश्ता जो है बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होता है। लेकिन अगर आप हेल्दी खाना चाहते हैं तो आप इस प्रोसेस को स्किप कर सकते हैं। और जब हमने नाश्ता को कटोरी में से निकाला था, बस उसी समय सर्व कर सकते हैं, खा सकते हैं। तो आप देख सकते हैं नाश्ता कितना बढ़िया लग रहा है देखने में। और यकीन मानिए फ्रेंड्स, खाने में भी बहुत ही अच्छा लगता है और हेल्दी तो ये है ही। तो आप भी एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको ये ज़रूर पसंद आएगा। तो I hope आप सभी को ये आज के सूजी से बने हुए नाश्ता की रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा। चैनल पर नया है, मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। इसी तरह से नई नई रेसिपी के लिए मेरे चैनल पर बने रहिएगा। मिलती हूँ आपसे एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए take care, bye bye and thanks for watching my video.